बहुत दिन हो गए थे कुकिंग नहीं किया था और ठंड का मौसम भी चल रहा है, तो शिफ्ट्स ऐसी है कि बाहर निकलना नहीं हो रहा, तो सोचा क्यों ना इस बार कुकिंग किया जाए और कुकिंग का व्लॉग बनाया जाए। फैमिली के साथ नई दुल्हन आई है तो सोचा थोड़ा सा महाराष्ट्रियन फूड पे जाए, क्योंकि चिकन फिश रिसेंटली हुआ। तो वीडियो यही से स्टार्ट करते हैं। Welcome to Nashikcha Babumoshay channel.
We're really glad that you're our friend, and this is a friendship that'll never ever end.
तो थोड़ा वेज में हम लोगों ने सोचा बना के वीडियो बनाए। तो जो kala masala है टिपिकल महाराष्ट्रियन, उसका मतलब हम लोगों को तो बहुत क्रेज है महाराष्ट्र में, इसका बहुत ही मतलब यूज होता है और इनका बेस kala masala में ही ज़्यादातर बनता है गांव में स्पेशली। तो सोचा क्यों ना kala masala रस्सा बनाया जाए। तो किसके साथ बनाएंगे? शेवगा का शेंगा, आ, फल्ली बोलते हैं हिंदी में, पता नहीं और भी कुछ बोलते रहेंगे तो आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो फल्ली और भजी, भजिया भजिया जो आप पकौड़े खाते हो बेसन का, उसकी आमटी भी बनाते हैं। तो थोड़ा हम लोग वैरायटी शेवगा का शेंगा और भजी दोनों मिला के आज kala masala रस्सा बनाएंगे, जिसको खाएंगे हम लोग दाल बाटी के साथ। एक्चुअली जो बाटी होती है वो दाल के साथ खाया जाता है। दो टाइप की बाटी होती है, राजस्थानी और भुसावल खानदेश की। हम लोग जो राजस्थानी बाटी गोल गोल, वो ब, उसका प्रोसेस नहीं बताएंगे क्योंकि पहले भी वीडियो में बन चुका है वो। तो हम लोग का फोकस रहेगा आज kala मसाले पे। तो बाटी के साथ खाएंगे और इंद्रायणी राइस जो मेरा फेवरेट है। तो मसाले का प्रोसेस जैसे कि आप सबको पता है, नहीं भी पता होगा तो सबसे पहले प्याज हम लोग जला लेंगे। थोड़ा सा kala masala बनाना है तो kala मतलब इसको भूनेंगे तभी ये इसका kala masala का स्वाद आएगा। आज हम लोग घर पे ही कर रहे हैं, टेरेस या बाहर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि चिकन विकन होता तो अलग मजा आता। ये वेज है तो ये एक बार होने के बाद आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। इसके साथ अभी हम लोग नारियल खोबरा, पका हुआ खोबरा, सूखा हुआ खोबरा, इसको भी ना प्याज के जैसा थोड़ा हल्का भून लेंगे।
भून लेंगे,
कोई आ, किस किस के भूनता है, हम लोग अक्खा भूनेंगे, काट के भी कर सकते, डिपेंड जिसको जैसा अच्छा लगे।
काट के भी कर
हम लोगों ने अक्खा किया है। इसके बाद इसको हम लोग पीसेंगे। तो अगले अभी हमारे भून भूनना हो गया है। अभी हम लोग आगे का प्रोसीजर, ये हमारा प्याज हो चुका है। अभी ये हमारा नारियल भून के हो गया है, देखो गरम अभी भी है। प्याज ऑलरेडी हो चुका था, टमाटर, अभी ये सब हम लोग लेंगे मिक्सर में, जिसमें रहेगा अदरक लहसुन, खोबरा जो जला हुआ है, कांदा ये भी पहले भून लिया है, कड़ी पत्ता, हरी मिर्च और कोथमबीर, ये सब का मिक्स करके kala masala का पेस्ट बनाएंगे। पहले वाले वीडियो में हमने ये प्रोसीजर नहीं दिखाया था जो चिकन वाला, तब हम लोग घाई में थे, मजाक मस्ती में वीडियो बन रहा था। अभी इसका प्रोसीजर हम लोग स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे। और यहाँ पे सिर्फ चिकन नहीं होगा, जैसे मैंने पहले बता दिया। यहाँ पे हम लोग लेंगे शेंगा। तो चलो मसाला बना लेते हैं। ये जो शेंगा है इसको अभी पहले बॉईल करेंगे। नमक, पानी में नमक डालेंगे, बॉईल करेंगे ताकि जल्दी बॉईल हो जाए। नमक डालने का रीज़न है और उसमें स्वाद भी रहेगा नमक का। तब इसको बॉईल हो जाने देते हैं। फ्राई can करी ना हमरा?
ওই काला मसाला फ्राई করে না।
अच्छा, काला मसाला जो है उसमें फ्राई नहीं करते, उसमें बॉईल करते, क्योंकि रस्से में हम लोग सिर्फ उसको फिर बॉईल करेंगे। बंगाली इसमें पहले फ्राई कर लेते हैं, नरम कर लेते हैं, ताकि वो ज़्यादातर हम लोग उसके ग्रेवी में, बंगाली जो सब्जी बनाते हैं उसके ग्रेवी में ज़्यादा देर नहीं हम लोग उसको रखते। पर यहाँ पे कैसा ज़्यादातर रखते, सॉरी बंगाली सब्जी में ज़्यादातर रखते हैं, जिसकी वजह से वो फ्लेवर उसके अंदर जाते हैं, जिसकी वजह से हम लोग पहले फ्राई कर लेते हैं। पर काले मसाले में थोड़ी देर ही रखते हैं, इसलिए पहले से बॉईल करके इसको नरम कर लेते हैं। गर्म हो गया है और अभी इसमें हम लोग डालेंगे जीरा, थोड़ा सा जीरा, एक लाल मिर्च, सूखा लाल मिर्च। अभी इसमें हम लोग, अभी गर्म हो गया है, अभी इसमें डालेंगे काला मसाला जो हमने मिक्सर में बनाया था, दिए दो। हम्म अभी ये जो हमने काला मसाला का पेस्ट है, गरम तेल में जीरा और लाल मिर्च डाल के उसमें डाल दिया। अभी इसको अच्छे से भूनेंगे, बंगाली में बोलते हैं कौशाएंगे। तो इंग्रेडिएंट्स बता देता हूँ। जो शेंगा होता है, की बोले अरे हिंदी थी, फल्ली बोलते हैं। आ, काला मसाले के लिए इंग्रेडिएंट्स रहेगा प्याज, भूनने के लिए प्याज, नारियल, कड़ी पत्ता, कोथंबीर, धनिया पत्ता, हरी मिर्च और टोमेटो और प्याज। और प्रोसेस तो आपने देख ही लिया है। मसालों में काला मसाले का पाउडर भी आता है, थोड़ा रेड मसाला, रेड चिली पाउडर और थोड़ा घरगुती मसाला। ये हमारा जो काला मसाला है, घरगुती काला मसाला हमने जो बनाया है, ऑलरेडी बना के रखते हैं साल भर के लिए, वो इसमें डालेंगे। यूज़ होता है बहुत सारे खाने में, हम लोग इसको यूज़ करते हैं। महाराष्ट्रियन जो डिशेस होते हैं, बंगाली डिशेस में कभी यूज़ नहीं होता क्योंकि उनको ज़्यादातर पता ही नहीं है। हम लोग महाराष्ट्र में बचपन से, मतलब जन्म ही हमारा हुआ हुआ है और मम्मी ये लोग पहले से रह चुके हैं, तो पता है कैसे बनाते हैं।
अभी इसमें डालेंगे कि लाल मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हल्दी, टेस्ट को अलग से बूस्ट करता है।
लाल मिर्च, हल्दी थोड़ा सा,
और नमक। प्योर काला मसाला नहीं बना रहे हम लोग, वो टिपिकल मतलब महाराष्ट्र लोग बनाते हैं किसी चीजों में।
प्योर काला मसाला
अभी हम लोग बेसन डालेंगे, थोड़ा सा बेसन, टेस्ट भी आता है और ग्रेवी ठीक भी बनता है इसका।
थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, उसको ज्यादा भूनने को ना।
इसको हाँ, इसको भून के डालते हैं हम लोग। जब मसाला भून ही रहे तो उसके साथ ये भी भून लेंगे, तो बेसन भी भून जाएगा उसके साथ और ग्रेवी भी ठीक रहेगा और टेस्ट बूस्ट होता है। मैं पहले मिसल बनाता था तो ऐसे ही बनाता था, पतला होता था तो इतना टेस्ट नहीं आता, आता था टेस्ट, पर जब से बेसन भून के डालने लगा हूँ ना, मिसल का ये जो ग्रेवी होता है वो घट्टा भी होता है और टेस्ट भी आने लगा था। तो ये बस एक्सीडेंटली मेरे से हो गया, एक्चुअली ऐसे ही बनाते, मैंने किसी को पूछा नहीं था। और इसमें भी बनाते, ये घर पे बनता था, मैंने कभी नोटिस नहीं किया। आज सोचा क्यों ना काला मसाला शेंगा बनाया जाए। हर बार चिकन और फिश ही बनता है, तो थोड़ा वेज वाले में भी कुछ वैरायटी। <coughs> हाँ डाल,
ना।
थोड़ा सा पानी डाल दिया। <coughs> अरे वाह, पानी डाल दिया है। नमस्कार, ये हमारी नई दुल्हन सपना, सपना बंगाली में सपना बोलते हैं हम, जो भी हो। मैं एक सवाल पूछूंगा, काला मसाला सब्जी कभी खाई है क्या?
नहीं।
तो फर्स्ट टाइम है।
हाँ।
चिकन वगैरह कुछ भी नहीं खाया?
नहीं।
इनके जो हस्बैंड है, जो मेरा छोटा भाई है, वो स्पेशलिस्ट है। ये न्यू है, अभी आके एक महीना हुआ है। फिलहाल महाराष्ट्रियन खाने के साथ अभी तक मतलब क्या बोलते हैं, इंट्रोडक्शन हुआ नहीं है। दो चार चीजें खाई है तो अभी धीरे धीरे सीख जाएगी, राइट? इंटरेस्ट है खाने में? इंटरेस्ट है कम है, क्योंकि राजस्थानी खाना अभी तक के मतलब बचपन से खाई है।
कम।
तो वीडियो में भी फर्स्ट टाइम I है, ज्यादा हम लोग परेशान नहीं करेंगे जब तक यूज टू नहीं हो जाती। तो हेल्प कर रही मम्मी को बनाने में। अभी इसमें गर्म पानी, वो जो मसाला भून चुके हैं, ग्रेवी बन रहा है, खड़ा दिए दे बाकी, और शेंगा भी इसमें दे देंगे। जैसे मैंने पहले वीडियो में भी कहा था, काला मसाला जो बनता है ग्रेवी, उसमें आप चिकन डालोगे तो चिकन का फ्लेवर आ जाएगा, शेवगा का शेंगा डाला उसका फ्लेवर आ जाएगा। हमने यहाँ पे भजिया बनाया है टेस्ट करने के लिए नाश्ते में। इसका भी आमटी बनाते, भजी का जो आमटी होता है वो भी बनाते, और टेस्ट हर एक चीज का अलग होता है। मसाला जो बेस सेम रहता, बट जो आप चीज डालते हो उस उसल भी डाल सकते हैं, सोयाबीन भी डाल सकते हैं, हर एक चीज का अलग एक टेस्ट आता है। तो फिर अभी इसको उबलने देंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको बनने में, हार्डली पंद्रह से बीस मिनट। इसको आप लोग है ना भाकर के साथ खा सकते हो, रोटी के साथ खा सकते हो। मैं दाल बाटी के साथ खाऊंगा। दाल बाटी का प्रोसेस तो पहले भी वीडियोस में आप देख चुके हो, तो वो बनाने की दिखाने की भी जरूरत नहीं है। बस एक है कि आप ऑप्शन किस किस के साथ है। और इंद्रायणी जो चिकट चावल जो महाराष्ट्र में बनता है खुशबू वाला, उसके साथ खाओगे ना तो ज़्यादा मज़ा आता है खाने में। डिपेंड्स अभी आप किसके साथ खाना पसंद करोगे वो आपके ऊपर है। तो लगभग ये होने पे इसको हम लोग दस से पंद्रह मिनट उबाल लेंगे और हमारा काला मसाला शेवगा शेंगा तैयार। ये चंद्रपुर से कभी काला मसाला खाया है, मतलब नासिक में आने के पहले?
नासिक में आने से पहले कभी नहीं खाई, अभी पाँच साल से खा रही हूँ।
तो आदत हो गई है। वो जो छोटी थी ये मजली है, इसने खाए है, हाँ, इसको चिकन पसंद है तो छोटे भाई ने चिकन वाला रस्सा बना के खिलाया।
हाँ, भाकरी के साथ बहुत अच्छा लगता है।
ये भी खाते हैं पर इनका ज़्यादातर ध्यान चिकन पे जाता है। आज
चिकन अच्छा लगता है, ठंडी के मौसम में तो और अच्छा लगता है।
नहीं, इनके लिए न्यू है क्योंकि ये लोगों के जो कल्चर में कभी काला मसाला आया था नहीं, आया भी रहेगा बट बंगाली है ये लोग।
काला मसाला। नहीं, ये टाइप का नहीं खाए हमने।
हाँ, ये हमारे विदर्भ के साइड से, वो है राजस्थान के साइड से, तो इनको कभी ये सब चीज़ों का ऐसा मतलब फेस नहीं किए या मिला नहीं। आसपास बंगाली लोग रहते हैं हमारे उनके सॉरी, तो जिसकी वजह से ये सब चीज़ें कभी देखने मिला। तो चलो आज सभी हम लोग मिलके ये वेज वाला जो है वो टेस्ट करेंगे। इसमें कोथंबीर डाल दिया है और एक और चीज़ बोल रहा हूँ, हमने वैरायटी थोड़ी सी ली है, जो भजी डाली थी ना वो भी डाल दिया है। सिर्फ शेवगा का शेंगा नहीं रहा अब, ये आमटी और शेवगा का शेंगा दोनों मिला के काला मसाला, तो मज़ा आएगा खाने में। अभी हम लोग इसको खाएंगे दाल बाटी और इंद्रायणी राइस के साथ। तो भाई खाते वक्त दिखाने की मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं है, इसमें इतना ही काफ़ी। आप लोग भी घर पे बनाना, बना के ज़रूर खाना। जो महाराष्ट्रियन है उनको बोलने की ज़रूरत नहीं है, नेचुरल उनको पहले से ही पता है। जो हमारे नॉन महाराष्ट्रियन फ्रेंड्स है वो लोग ज़रूर बना के एक बार खा के देखना। और इसको अच्छे से बॉईल होने देना, ज़्यादा स्लो फ्लेम में धीरे धीरे, तो इसको टेस्ट आएगा, ज़रूर मज़ा आएगा। ज़रूर बना के खाना और कमेंट में बताना कैसा बनता है। तो जैसे ये ख़त्म होता है मैं आता हूँ दोबारा वीडियो पे।
खाবে না কি না।
तो फाइनली बन गया हमारी काला मसाला के आमटी शेवगा की सब्जी। अब इसको उतार देंगे और थोड़ी देर बाद हम लोग इसको खा लेंगे।
तो ये है फाइनली हमारा आमटी शेवगा शेंगा का काला मसाले की भाजी। तो इसको हम लोग दाल बाटी और इंद्रायणी राइस के साथ खाएंगे मजे से। आप लोग भी बनाइए और खा के देखिए घर पे। प्रोसेस तो वीडियो में आप देखेंगे ही, तो कैसा होगा जरूर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को subscribe जरूर कीजिए। और मेरे ख्याल से बेल आइकन जो है वो आप लोगों ने एनेबल नहीं किया है, जरूर एनेबल कीजिए ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो ये वीडियो यहीं पे खत्म करता हूं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye.
We're really glad that you're our friend, and this is a friendship that'll never ever end.